नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अर्जुन डांगी और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप एक कंप्यूटर के अंदर जो फाइलें हैं वो आप दूसरे कंप्यूटर पर भी देख सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। यानी कि जैसे इस कंप्यूटर के अंदर कोई फाइलें हैं, ड्राइव के अंदर, डिस्क के अंदर कोई भी अगर फाइलें हैं, फोल्डर हैं, उनको आप कैसे इस वाले कंप्यूटर के अंदर देख सकते हैं। कंप्यूटर के अंदर जो भी सारी फाइलें होंगी वो आप उस कंप्यूटर से इसमें कॉपी भी कर सकते हैं, इस कंप्यूटर की फाइलें आप उस कंप्यूटर के अंदर भी कॉपी कर सकते हैं। वीडियो चलाना है तो इस कंप्यूटर का जो वीडियो है वो उसमें चलेगा, उसका कोई अगर एम पी थ्री फाइल है तो उसका है तो इसमें चलेगा। कुल मिला के दोनों जो कंप्यूटर होंगे वो नेटवर्क के साथ में आपस में जुड़े हुए होंगे। बहुत ही कमाल की चीज़ है। अगर आपके ऑफिस का कोई वर्क है और अगर आप सारे कंप्यूटर नेटवर्क के साथ में अटैच करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं वो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। तो यहाँ पर इस कंप्यूटर के अंदर जो आपको फाइलें दिख रही है वो सारी मैं इस वाले कंप्यूटर के अंदर एक्सेस कर सकता हूँ। यानी कि उस कंप्यूटर में जो भी चीजें हैं वो सारी मैं इस कंप्यूटर के अंदर देख सकता हूँ। इसमें मुझे पेन ड्राइव की भी जरूरत नहीं पड़ी फाइलों को कॉपी करने के लिए, और यहाँ पर मुझे किसी प्रकार की कोई केबल भी नहीं लगानी पड़ी। तो बहुत आसान तरीका है, आप एक से अधिक कंप्यूटर को नेटवर्किंग की मदद से कनेक्ट कर सकते हैं और फाइलों को आप एक दूसरे कंप्यूटर के अंदर बिना किसी केबल के शेयर कर सकते हैं। आइए कैसे करना है मैं आपको बताता हूं। इसको हम क्लोज करते हैं। यहां पर आपका जो कंप्यूटर है वो एक ही नेटवर्क से कनेक्ट होना चाहिए। या तो आप इथर केबल से कनेक्ट करिए या फिर अगर आप wifi से कनेक्ट करना चाह रहे हैं तो भी करिए। जैसे कि यहां पर ये जो कंप्यूटर है वो मेरे मोबाइल के हॉटस्पॉट प्रो मैक्स से कनेक्ट है, तो आपको दूसरा जो कंप्यूटर है वो भी आपको क्या करना है, एक ही नेटवर्क से कनेक्ट करना है। ये वाला भी देखिए प्रो मैक्स से कनेक्ट है। तो अगर आपका कोई ऑफिस का काम है और बहुत सारे कंप्यूटर अगर आपने अपने ऑफिस के अंदर लगा रखे हैं तो आपकी जो केबल लग रही है लैन केबल, उससे सारे कंप्यूटर कनेक्ट होने चाहिए। अब ये काम कहां पर आ सकता है? कई बार क्या होता है कि एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में फाइलें कॉपी करनी पड़ती है या फिर प्रिंट करनी पड़ती है। तो ऐसे में आपको हर एक कंप्यूटर को चलाने की जरूरत नहीं है, आप किसी एक कंप्यूटर से ही आप जो फाइलें कॉपी करना चाह रहे हैं, प्रिंट करना चाह रहे हैं, वो आप कर सकते हैं। बहुत ही कमाल की चीज होती है नेटवर्किंग और फाइल शेयरिंग। तो आपको क्या करना है आइए दिखाता हूं। दोनों कंप्यूटर के अंदर आपको अगर फाइलें एक्सचेंज करनी है, शेयर करनी है, तो सबसे पहले आपको नेटवर्क के ऊपर कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के बाद में नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग आपको मिलेगी। विंडोज अगर आप सेवन एट यूज कर रहे हैं तो भी आपको यही ऑप्शन मिलेगा और Windows 10 अगर आप यूज कर रहे हैं तो भी आपको यही ऑप्शन मिलेगा। इस पर आप क्लिक करिए। अब आपको wifi के ऊपर क्लिक करना है क्योंकि आप wifi का इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आप इथर केबल यूज कर रहे हैं तो यहां पर आपको इस पर क्लिक करना है। हम फिलहाल wifi पे क्लिक करेंगे। अब यहां पर अपना wifi कनेक्ट है और इस तरफ आपको राइट तरफ यहां पर आपको एक चेंज एडवांस शेयरिंग ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करिए।
क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, टर्न ऑन नेटवर्क डिस्कवरी, आप इसको ऑन करिए, और दूसरा जो यहाँ पर प्रिंटर का ऑप्शन दे रखा है, यानी कि आप यहाँ पर एक कंप्यूटर को एक्सेस करके सारे कंप्यूटर आप एक्सेस कर लोगे और फाइलों को प्रिंट भी कर पाओगे, इसको भी ऑन रखना है और यहाँ पर सेव चेंजेस के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ये काम इस कंप्यूटर के अंदर हो गया। अब आपको दूसरे कंप्यूटर के अंदर भी करना है, जिस कंप्यूटर के अंदर आप फाइलों को देखना चाह रहे हैं या फिर इस वाले कंप्यूटर की फाइलें आप उसमें लेना चाह रहे हैं। तो इस पर भी आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग पे क्लिक करना है, wifi पे क्लिक करना है और यहाँ पर भी आपको देखिए चेंज Advance Sharing ऑप्शन मिलता है, इस पर आप क्लिक करिए। अब इसमें आपको ऐसा ऑप्शन आएगा, बिल्कुल सेम ऑप्शन है, दोनों को आपको टर्न ऑन करना है और सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। हमने ऑलरेडी कर रखा है। और एक चीज मैं आपको और दिखाता हूं, यहां पर मैंने दिस पीसी के ऊपर क्लिक किया, जिस भी ड्राइव को अगर आप शेयर करते हैं यानी कि दूसरे कंप्यूटर में देखना चाहते हैं तो वहां पर आपको इस तरीके से एक शेयरिंग का आइकन दिखाई देगा, यानी कि ये जो वर्क की जो मेरी ड्राइव है, जी ड्राइव है, वो मैं उस कंप्यूटर के अंदर देख रहा हूं, तो यानी कि मैंने जी जो ड्राइव है उसको मैंने शेयर कर रखा है। उसी प्रकार से इस कंप्यूटर के अंदर भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये जो सॉफ्टवेयर वाली जो ड्राइव है, ई ड्राइव है, और यहाँ पर आपको शेयरिंग का ऑप्शन दिख रहा है, यानी कि ये जो डिस्क है वो मैं दूसरे कंप्यूटर के अंदर में एक्सेस कर सकता हूं। तो अब यहां पर मैं आपको एक अलग ड्राइव करके बताऊंगा, जैसे कि ये सॉफ्टवेयर वाली, इसको मैं कैसे कर सकता हूं। तो यहां पर सबसे पहले तो आपको कनेक्ट रखना है wifi से, फिर आपको राइट क्लिक करना है। बहुत ही आसान है, अगर आपको एक बार में समझ में नहीं आए तो कृपया करके आप वीडियो को दो बार देख लेना, ज्यादा से ज्यादा दो बार देखने पर आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी। उसके बाद में आपको जिस भी ड्राइव को दूसरे कंप्यूटर के अंदर शो करवाना है, जैसे मैं चाहता हूं कि सॉफ्टवेयर वाली ड्राइव मैं दूसरे कंप्यूटर के अंदर देख सकूं, तो यहां पर आप राइट क्लिक करिए, प्रॉपर्टीज पे क्लिक करिए, यहां पर आपको एक शेयरिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करिए। यहां पर Advance Sharing पर आपको क्लिक करना है और शेयर दिस फोल्डर पर आपको क्लिक करना है। अब इसका नाम आ जाएगा, उसके बाद आप परमिशन पे क्लिक करिए, यहां पर आपको इसका फुल कंट्रोल देना है। फुल कंट्रोल यानी मैं फाइल को देख भी सकता हूं, डिलीट भी कर सकता हूं और चेंज भी कर सकता हूं, ठीक है। अगर आप चाह रहे हो कि कोई फुल कंट्रोल आप ना दे सको, अगर खाली कोई फाइलें देख सके तो आपको खाली रीड पर क्लिक कर देना है, तो सामने वाला जो कंप्यूटर है वो खाली आपकी फाइलों को देख सकता है, डिलीट वगैरह नहीं कर सकता है। मैंने फुल कंट्रोल दिया, ओके पर क्लिक कर दिया और अप्लाई करके ओके पर क्लिक कर दिया, ठीक है, और इसको मैंने क्लोज कर दिया। तो यहां पर भी आप देख सकते हैं शेयरिंग ऑप्शन आ चुका है, यानी कि अब मैं इस वाली ड्राइव को भी अपने दूसरे वाले कंप्यूटर के अंदर में देख सकता हूं, एक्सेस कर सकता हूं। अब देखो मैं चाहता हूं कि इस वाले कंप्यूटर में मैंने ये जो ड्राइव है वो पहले से दे रखी है, उस वाले कंप्यूटर में मैं चेक कर सकता हूं। मैं चाह रहा हूं कि ये वर्क वाली जो ड्राइव है वो और मैं क्या करूं, एक्सेस इसका भी दे दूं, ताकि उस वाले कंप्यूटर में मेरा जो ये वाला ड्राइव है वो भी दिख सके। तो यहाँ पर भी शेयरिंग पे आपको क्लिक करना है, एडवांस यहाँ पर जो शेयरिंग है इस पे क्लिक करना है, शेयर दिस फाइल पे क्लिक करना है, परमिशन यहाँ पर आपको अलाउ करना है फुल, और अप्लाई करके ओके कर देना है, और ओके करके ओके करके और क्लोज कर देना है। अब देखो इस पर भी आ चुका है, यानी कि इस कंप्यूटर की दोनों ड्राइव है मैं दूसरे वाले कंप्यूटर में देख सकता हूं और उस कंप्यूटर की जो दो ड्राइव है मैं इस, इस वाले कंप्यूटर में देख सकता हूं। अब मुझे क्या करना है, देखो मैंने शेयरिंग तो कर दी, अब यहाँ पे मैंने दोनों कंप्यूटर को wifi से कनेक्ट भी कर दिया।
अब यहाँ पर हम इन फाइलों को एक्सेस कैसे करेंगे, तो आइए सबसे पहले हमें विंडो और आर को प्रेस करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको अपने कंप्यूटर का नाम लिखना है, आप जिस भी कंप्यूटर की फाइलों को एक्सेस करना चाह रहे हैं। जैसे यहाँ पर मैंने ये नाम लिख रखा है, तो आप कैसे पता करोगे कि सामने वाले कंप्यूटर का दूसरे वाले कंप्यूटर का नाम क्या है, डिवाइस नेम क्या है। तो सबसे पहले आपको दिस पीसी के ऊपर क्लिक करना है, कंप्यूटर के ऊपर यहाँ पर आप क्लिक करिए और यहाँ पर देखिए सिस्टम प्रॉपर्टीज आपको दिख रही है, इसके ऊपर आप क्लिक करिए। यहाँ पर आपको डिवाइस नेम शो करेगा, ठीक है। ये वाला जो नाम है ये दूसरे कंप्यूटर का है ना, इस वाले फाइल, इस कंप्यूटर की मैं फाइलें अपने दूसरे वाले कंप्यूटर में देखना चाह रहा हूँ, तो ये वाला नाम आपको यूं का यूं कॉपी करना है या फिर आप लिखेंगे और यहाँ पर आपको लिख देना है, ठीक है। और लिखना कैसे, यहाँ पर ये वाली जो की है कीबोर्ड से, ये वाली की, ये वाली की देखो शिफ्ट के ऊपर ये वाली की आपको दो बार प्रेस करनी है। दो बार प्रेस करोगे उसके बाद में जो आपने नाम दूसरे कंप्यूटर का देखा है वो आप यहाँ पर पेस्ट कर दो और ओके पर क्लिक कर दो। अब देखो यहाँ पर आपको दो ड्राइव दिख रही है, यानी कि हमने दो फाइलें, दो जो डिस्क है उसकी यहाँ पर हमने एक्सेस दे रखा है। पहले तो था ये जी वाला, उसके बाद में हमने एफ ड्राइव का और एक्सेस दे दिया ये वीडियो बनाते टाइम। तो अब दोनों फाइलें मुझे यहाँ पर दिख रही है, ये देखिए, है ना, दोनों दिख रही है। उसके बाद में अगर आपको उस वाले कंप्यूटर के अंदर भी इस वाले कंप्यूटर की फाइलें देखनी है, विंडो और आपको आर प्रेस करना है और यहाँ पर आपको कंप्यूटर का यूजर नेम डालना है और ओके पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोनों ड्राइवें देखिए उस वाले कंप्यूटर की भी यहाँ पर आपको शो कर रही है। अब यहाँ पर आपको यूजर नेम और पासवर्ड भी एंटर करना पड़ता है, हर कोई आपकी फाइलों को नहीं देख सकता है। तो ये आपके कंप्यूटर का जो भी यूजर नेम और जो पासवर्ड होता है, अगर पासवर्ड नहीं लगा रखा है तो नहीं एंटर करना है, अगर आपने लगा रखा है तो यहाँ पर आपको एंटर करना पड़ेगा, तभी आपको ये जो ड्राइवें हैं वो शो करेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पेन ड्राइव की जरूरत नहीं पड़ी, ना ही आपको किसी वायर की जरूरत पड़ी और आपने ऑटोमेटिकली दोनों कंप्यूटर की फाइलों को शेयर कर दिया। बहुत आसान तरीका है, आप इस्तेमाल करके जरूर देखिए, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने भी कंप्यूटर को नेटवर्क से कनेक्ट कर लिया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। SGS EDUCATION YouTube channel को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस घर बैठे अपने कंप्यूटर पर, अपने मोबाइल पर देख सकें। नमस्कार।